D triple S B P G T में पूछे गए उर्दू के कुछ अहम सवालों को डिस्कस किया जा रहा है। इससे पहले 40 सवालात हल किए जा चुके हैं, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अगर आप लोग ने हमारी वो वीडियोज़ नहीं देखी है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ज़रूर देखिए। ये सवाल आपको UP TGT और NVS TGT में काफ़ी मददगार साबित होंगे। पहला सवाल आज का है कि पृथ्वीराज रासो ये किसकी तसनीफ़ है? तो पृथ्वीराज रासो चंद्र बरदाई की तसनीफ़ है। अगला सवाल है कि कसीदे के किस जुज़ को नसीब भी कहते हैं? तो कसीदा के अज्ज़ाए तरकीबी में तशबीब, गुरेज़, मदद, दुआ और मुद्दुआ होता है। तो ये जो तशबीब है ना, इसी को नसीब भी कहा जाता है। मिर्ज़ा गालिब को अपने तशबीब पर काफ़ी ज़्यादा नाज था और उर्दू कसीदे का नक्काश अव्वल मुसहफ़ी ने किसे करार दिया? सौदा को करार दिया। और इमदाद इमाम असर कहते हैं कसीदा तो सौदा पर ही ख़त्म हुआ है। सौदा के अलावा एक और अहम कसीदा गो शायर हैं जिनका नाम है शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़। इनको ख़ाकानी हिंद कहा जाता है। ये भी कसीदा लिखने के लिए मशहूर हैं। तो जो कसीदे का जो नसीब है इसको हम तशबीब कहते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। पद्मावत ये किसकी तसनीफ़ है? तो मलिक मोहम्मद जायसी की तसनीफ़ है पद्मावत। अगला सवाल देखिए आपके सामने है कि लोक गीतों की पैदाइश के मुतालिक भाटों का नज़रिया किसने? तो बिस्ट टॉम पर्सी ने भाटों का नज़रिया पेश किया। अगला सवाल देखिए आपके सामने कि जिस कसीदे में तशबीब और गुरेज़ के अज्जा शामिल नहीं होते उसे हम क्या कहते हैं? यानी कि तशबीब और गुरेज़ ना हो, डायरेक्ट तारीफ़ शुरू कर दी जाए तो वो हमारा होता है खिताबिया कसीदा। ठीक है, तो यहाँ पे चौथा वाला ऑप्शन सही है। हिंदुस्तान में सबसे पहले लोक अदब की तख्लीक किसने की? तो जेम्स टाड ने सबसे पहले लोक अदब की तहकीक की थी। ठीक है, तहकीक सबसे पहले लोक गीत की या लोक अदब की किसने की? तो जेम्स टॉड ने। जिस कसीदे में किसी की मजम्मत या बुराई बयान की जाए उसे हम क्या कहते हैं? हिजविया कसीदा कहते हैं। और उर्दू में हिजविया कसीदे के बानी सौदा को माना जाता है। तज़हीक रोज़गार उनका एक अहम और मशहूर हिजविया कसीदा है। अगला सवाल कि हिंदुस्तान में टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई? तो सन उन्नीस सौ उनसठ में हिंदुस्तान में टेलीविज़न की इब्तिदा हुई।
उत्तर प्रदेश के लोकगीत ये किताब किसकी है? तो उत्तर प्रदेश के लोकगीत ये किताब अजहर अली फ़ारूकी की है। अगला सवाल की कसीदा किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो कसीदा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। लोक लफ्ज़ किस ज़बान से माखूज़ है? तो लोक ये संस्कृत का लफ्ज़ है, लोक। अगला सवाल कि जाम जहानुमा कहाँ से शाये होता था? जाम जहानुमा उर्दू का पहला अखबार है, ठीक है, उर्दू का पहला अखबार जाम जहानुमा कलकत्ता से शाये होता था। लफ्ज़ कम्युनिकेशन ये किस ज़बान से माखूज़ है? तो जो कम्युनिकेशन होता है ये विचारों का आदान प्रदान होता है, ख़यालात का तबादला होता है, उसको हम कम्युनिकेशन कहते हैं। और ये लैटिन लैंग्वेज से अंग्रेज़ी में आया, यानी कि हम कह सकते हैं कि लफ्ज़ कम्युनिकेशन ये लातीनी ज़बान से माखूज़ है। फ़वाइदुन नाज़रीन और मुहिब्बे वतन ये दो अखबार हैं, कहाँ से शाये होते थे? तो दिल्ली कॉलेज से ये दोनों अखबार शाये होते थे, ठीक है। कौन शाये करता था, इसका मुदीर कौन था? तो चलो सबसे पहले फ़वाइदुन नाज़रीन की बात करें तो ये दिल्ली से 1845 में शाये होने वाला अखबार है। ये इसको मास्टर रामचंद्र ने इसकी इदारत की थी, यानी कि मुदीर मास्टर रामचंद्र थे जो कि दिल्ली कॉलेज से वाबस्ता थे। उसके अलावा मुहिब्बे वतन ये भी दिल्ली कॉलेज से ही निकलता था। कब? अट्ठारह सौ सैंतालीस में निकला था और इसकी भी इदारत रियाजी के मशहूर आलिम और मुहक्किक दिल्ली कॉलेज में साइंस के उस्ताद राष्ट्र रा, मास्टर रामचंद्र थे, ठीक है। तो ये दोनों अखबार मास्टर रामचंद्र दिल्ली कॉलेज से निकालते थे। अगला सवाल कि निर्गुणवाद का सिलसिला किस शायर से शुरू हुआ? तो कबीर दास से शुरू होता है निर्गुणवाद का सिलसिला। हिंदी अदब की मशहूर किताब भाषा योग वशिष्ठ ये किसकी किताब है? तो ये किताब आपकी राम प्रसाद निरंजनी की है। किस बोली में लिखी गई? तो ये खड़ी बोली में लिखी गई। हिंदी अदब की मशहूर किताब भाषा योग वशिष्ठ ये खड़ी बोली में लिखी गई किताब है। राम प्रसाद निरंजनी ने इसको लिखा था। अगला सवाल कि उर्दू सहाफ़त की पहली किताब अख्तर शहनशाही किसने मुरत्तब किया? तो सैयद मोहम्मद अशरफ ने अख्तर शहनशाही को मुरत्तब किया, तरतीब दी।
वीर गाथा काल के भांडों और दरबारी शायरों की तसनीफ़ात किस ज़बान में हैं? तो यहाँ पे डोंगल ज़बान आपका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, उर्दू मुअल्ला। उर्दू मुअल्ला क्या है? ये ख़तूत का मजमुआ पूछे तो मिर्ज़ा गालिब का है, रिसाला पूछे तो हसरत मोहानी का है। चूँकि मुदीर रिसाले के ही होते हैं तो उर्दू मुअल्ला के मुदीर हसरत मोहानी हैं। किसकी तालीमात में तसव्वुफ़, नात पंथियों और वैदिक उसूलों का असर झलकता है? तो कबीर दास की तसानीफ़ में आपको नाथ पंथियों और वैदिक उसूलों की झलक दिखेगी। अकबर इलाहाबादी कब पैदा हुए? तो अट्ठारह सौ छियालीस में इलाहाबाद में पैदा हुए। इनका असल नाम क्या था? तो अकबर इलाहाबादी का नहीं, नज़ीर अकबर आबादी का असल नाम पूछा जा रहा है, तो वली मोहम्मद इनका असल नाम था। ये अकबराबाद में नहीं बल्कि दिल्ली में पैदा हुए थे। कोई तनकीदी फ़ैसला जमालियाती इक़्तिदार इक़दार पर नज़र रखे बगैर नहीं हो सकता। कोई तनकीदी फ़ैसला जमालियाती इक़दार पर नज़र रखे बगैर नहीं हो सकता। ये कौल ऑसबॉर्न का है, यानी कि चौथा वाला ऑप्शन सही है। नफ्सियाती तनकीद का अलमबरदार कौन? तो फ्रायड जो हैं वो नफ्सियाती तनकीद के अलमबरदार हैं। अकबर इलाहाबादी ने अपनी नज़मों के ज़रिए किस पर तनकीद की? तो मगरबी तहज़ीब पर इन्होंने मजाक उड़ाया, तनकीद की, तज़हीक की। ठीक है, बरके कलीसा, मिस सीमी बदन, जलवा दरबार दिल्ली, ठीक है, ये सब इनकी अहम नज़में हैं अकबर इलाहाबादी की। नज़ीर अकबर आबादी, नज़ीर नामा, ठीक है, नज़ीर नामा किसकी तसनीफ़ है? तो शमसुल हक उस्मानी की तसनीफ़ है नज़ीर नामा। और नज़ीर अकबराबादी के ऊपर एक ड्रामा भी लिखा गया, किसने लिखा था? तो ड्रामा हबीब तनवीर ने लिखा था और उसका नाम था आगरा बाज़ार, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। उर्दू तनकीद के इब्तिदाई दौर में किस तनकीदी दबिस्तान का गलबा था? तो तसुराती दबिस्तान जो तनकीद का है उसका गलबा था इब्तिदाई दौर में। अकबर इलाहाबादी पेशे से क्या थे? तो देखो अकबर इलाहाबादी पेशे से वकील थे, नहीं जज थे, सिविल जज थे अकबराबाद यानी इलाहाबाद में। इलाहाबाद में सिविल जज थे, लेकिन यहाँ पे जज ऑप्शन में नहीं है, मुसन्निफ़ है, तो बिल्कुल मुसन्निफ़ भी थे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा तीसरा वाला ऑप्शन सही हो गया।
तज़हीक रोज़गार ये हिजविया कसीदा है। हिज्व दर अस्प यानी कि घोड़े की बुराई में किसने लिखा? सौदा ने। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को उर्दू कसीदे का नक्काश अव्वल कहा किसने? मुसफ़ी ने। उर्दू अदब में तकाबुली मुताले की शुरुआत किसने की? शिबली नोमानी ने। किस किताब से की? तो शिबली नोमानी ने मुआज़ना अनीस दबीर लिखा था, जिसमें मीर अनीस और मिर्ज़ा दबीर का इन्होंने कंपैरिजन किया था। ये उर्दू की पहली तकाबुली मुताले की किताब थी, यानी कि पहला वाला ऑप्शन हमारा सही है। मुफलिसी, ये किसकी नज़्म है? मुफलिसी, आदमी नामा, बंजारा नामा, होली दिवाली, दारुल दारुल मकाफ़ात, महादेव जी का ब्याह, ये सभी नज़में नज़ीर अकबराबादी की हैं। नज़ीर अकबराबादी दिल्ली में कब पैदा हुए? सत्रह सौ चालीस में। उर्दू शायरी, उर्दू का पहला अवामी शायर किसे कहा जाता है? तो नज़ीर अकबराबादी को उर्दू का अवामी शायर कहा जाता है। किस किताब से सिर्फ तनकीदी रुझानात का ही पता नहीं चलता बल्कि उसूल तनकीद पर भी रोशनी पड़ती है? तो वो है बूतीका, पोइटिक्स इसको अंग्रेज़ी में कहते हैं, अरस्तु ने लिखी थी, ठीक है। इसका उर्दू में तीन लोगों ने तर्जुमा किया, ठीक है, अज़ीज़ अहमद ने, उसके बाद शम्सुर रहमान फ़ारूकी ने तर्जुमा किया था शेरियात के नाम से, और इसके अलावा जमील जालबी ने भी बूतीका का तर्जुमा किया। अगला सवाल देखिए कि किस शायर को ख़ाकानी हिंद के ख़िताब से नवाजा गया? तो शेख इब्राहिम ज़ौक़ को ख़ाकानी हिंद का ख़िताब किसने दिया था? अकबर शाह सानी ने, ठीक है, अकबर सेकेंड ने। नज़ीर अकबराबादी कहाँ पे पैदा हुए? तो दिल्ली में पैदा हुए। मज़ा और ज़राफ़त किसकी शायरी का वस्फ़ है? तो अकबर इलाहाबादी की शायरी में मज़ा और ज़राफ़त देख देखा जा सकता है। अकबर इलाहाबादी को किसका ख़िताब मिला था? ख़ान बहादुर का ख़िताब अकबर इलाहाबादी को मिला। उर्दू तनकीद की पहली किताब कौन सी है? मिर्ज़ा सॉरी ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली की मुकदमा शेर व शायरी है। इसको उर्दू शायरी का पहला मैनिफेस्टो करार दिया था किसने? आल अहमद सरूर ने, ठीक है ना। चलो आखिरी सवाल आज का, अकबर इलाहाबादी किसके शागिर्द थे? तो वहीद इलाहाबादी के, ठीक है, वहीद इलाहाबादी के शागिर्द थे अकबर इलाहाबादी।